क्या टेप बॉल में आप अपनी स्पीड इंक्रीज करना चाहते हैं या आपकी टीम वाले आपको हलका बॉलर समझते हैं अगर इन दोनों क्रेस्टन के ज्वाब हाँ हैं तो फिर आप सही वीडियो पे आये हैं यह वीडियो पूरी देखना है इस वीडियो को देखने के तो ठीक है आज की मैं इस वीडियो में आपको कुछ टिप्स बताऊंगा कुछ टेक्नीक्स बताऊंगा और कुछ आपकी गलतियं बताऊंगा जिसकी वज़ा से आपकी स्पीड इंक्रीज नहीं हो पाती तो चलो वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले म मेरा लिंक मुझूद है इंस्टाग्राम पे आप जाके लिंक के जरीए भी पूछ सकते हैं जो बॉलर है ना वो सबसे बड़ी गलती जो करते हैं मेरी नजर में तो इससे बड़ी गलती वाब बोलर के लिए हो नहीं सकती कि वो बिना वाम अप किये बॉलिंग करवाने पे आ आपको पता हो कि जैसे ही आपकी बॉलिंग आनी है 5-7 मिनिट पहले आप अपनी बॉडी को वाम अप कर लें अक फाब बोलर का वाम अप है वो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा उसके बारे में सारी डिटेल से मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा कि एक फ सबसे पहले हम बात करेंगे आपके रनप के बारे में जब तक एक फाब बोलर का रनप ठीक नहीं होगा कभी भी उसकी स्पीड इंक्रीज नहीं हो सकती सबसे पहले आपने अपने रनप को अच्छा करना है तो रनप आपका बिश्यक्त 6 कदम का है 8 कदम का है यह 10 कदम का है लेए के कि आपने यहाँ पर एक निशान लगा लेना निशान लगाने के बार Is sixe कदम और आठ कदम तक अबने अपने अपना डिना आप ले लेना here यह कदम का बिलपर्द में ले लेता हूँ यहाँ पर आप् Walk round लेने के बार्द आपने बिल्कुल सीधा भागना है मैंने कुछ वाबॉलों को देखा है कि वह इस तरह साइड से आ रहे होते हैं कुछ इस साइड से आ रहे हैं कुछ ऐसे टेड़े मेड़े बाग रहे होते हैं बिल्कुल ऐसे नहीं करना आपने यह आपका अपने बिल्कुल यह सीधा भाग जब आपने बालिंग रिलीजिंग पर आना जैसे आप 3-4 किदम पहले आते हैं तो वहां पर आप आपने आके अपना पुश करना है अपने बॉड़ी को पुश करना है जोर लगाना है और वहां से आके आपने तेज रन-ब करना अपना पीछे से आपने बिल्कुल नॉर्मल आना है जैसे कि हईरिफलेन उड्तै है आरफलेन पहले आराम से से ओता है ऐसे ही हपने करना है कि पहले आराम से आने गमें पर अब आपका action run up तेज हो के बाद number two आता है कि आपने बोल को grip कैसे करने हैं बहुत सारे लोग हैं उनको टेप बोल grip करनी नहीं आती है करने से आपके आदी स्पीड इंक्रीज हो जाती है तो मैं आपको बताता हूं मैंने देखा है कि बहुत सारे किक्टर ना ऐसे बोल को grip करते हैं तो इस तरह बोल बिल्कुल आपके श्कंजे में आ जाता है और सही से निकलता नहीं और बहुत ताइट या बिल्कुल धीला करते हैं इसी तरह ना ज्यादा टाइट और ना ज्यादा हलका इस ताब बोल को पकरना है और आपने हमेश्चा अपने रिस्ट को लॉक रखने है या आपकी जब रिस्ट लॉक रहेगी तो लग के बोल इंक्रीज करेगा आपकी स्पीड बढ़ेगी जीतों किक्टर उसके आपने रन अप ले लिया आपकी ये पॉजिशन सेट होगी उसके बार आपने करना किया है कि जैसी आपने बोल करवाने है ना तो हमेश्चा अपना हाथ हाई आम लेके आना है ना कि साइट से साइट से स्पीड कम हो जाती है आपकी हाई आम आक्शन रखना और अपने इस ह कमर को थोड़ा से बेंड करके और यह आपकी टांग सीधी आएगी ऐसे यह जैसे यह आएगी इससे आपकी स्पीड कमर लगेगी और स्पीड ज्यादा बढ़ेगी यह थी आज की इंफरमेटिव वीडियो टेप बॉल के लिए उमीद करता हूं कि इन जो टिप्स मैंने आपक इन पे फोकस ज्यादा करना है आपनी नमबर वान रड़ नम पच्छा रखने हैं दूसरा बोल बोल को सही पकरने है तीक है तीसा अपनी बोडी को जब आप रिलीजिंग प्राएंगे बोल के तो अपनी बोड़ी से और हाथ से पूरे जोर से बोल को फैकने हैं तो यह थी इंफर्मिटिव वीडियो मिलते हैं अगली वीडियो में ओके अलाव आपिस